हमेशा निरोगी रहने का उपाय है आपके पास मनुश्य त्रिविद ताप से पीडित है और उसमें भी सबसे ज्यादा पीडा उसे देह देती है यही देह जिसका पूरी जिन्दगी लालन पालन किया हो फिर भी वह कब दगा दे जाएगी कब दुख देगी कुछ कहा नहीं जा सकता दातों को साफ रखने के लिए कमरा भर जाए इतने दातुन किये होंगे किन्तु जब दात का दर्द होता है तब अच्छे अच्छों की आबरू चली जाती है इन सबसे छूटने के लिए क्या करे डॉक्टर दवाई से रोग तो मिटा देते है मगर वास्तव में तो रोग पैदा ही न हो उसकी और जागरूत रहे यही सही इलाज है दर्द आ पड़े तो भुगत ना तो पड़ेगा ही क्योंकि वह प्रारब्ध है उसके कारण उसके बीज तो पहले ही बोये हुए है अतह इसमें कोई बदलाव नहीं हो सकता हाँ बड़ी विपत्ती थोड़े में ही टल जाए हलकी सी पीड़ा से ही भारी कर्म का भुगतान हो जाए ऐसा हो सकता है ज्यानी पुरुष दादा भगवान ने रोग किस कारण होते है उसका गुहिय विज्ञान बताते हुए कहा है कि जिन इंद्रियों का दुरूपयों किया हो उन इंद्रियों के रोग होते है जैसे कि सही बात नहीं सुनी तो बहरा पनाता है द्रिष्टी बिगाड़ी हो तो आख के रोग होते है अंधा पनाता है मन से दूसरों को दुख दिये हो तो मान सीक रोग होते है बुद्धी से दूसरों को मारा हो तो कमजोर बुद्धी मंद बुद्धी होती है और जीव की तो बात ही करने जैसी नहीं है एक जीव वानी का दुरूपयोग बंद हो जाए तो शारीरिक मानसिक असंख्य रोग मिठ जाए और शान्ती प्राप्त हो सकती है सभी दुख और पीड़ा वानी के कारण ही है ज्यानियों ने वानी को आत्मा का लिकेज कहा है इसी लिए ही धर्म में मौन पर विशेश जोर दिया गया है वानी सब रोगों वद्दुखों का मूल कारण है इसी लिए इस पर विशेश ध्यान देने की जरूरत है वानी तो सरस्वती देवी मानी जाती है मगर निंदा द्वारा उसका हिंसक उपयोग करें तो लक्ष्मी का आना भी बंद हो जाता है रोग होने का दूसरा कारण है क्रोध, मान, माया, लोब, राग, द्वेश रुपी, कशाए क्रोध इसमें मुख्य है क्रोध करने से पूरा अंतह करन तप जाता है स्वासोच्छ्वास बहुत तेजी से चलने लगते है जिससे आयूश्य भी कम हो जाता है क्योंकि मनुश्य का आयूश्य स्वासोच्वास पर निर्भर है ज्यादा क्रोध करने से बलड प्रिशर भी बढ़ जाता है हार्ट एटेक भी आ जाता है नॉर्मल के बजाए ज्यादा तेज गती से शरीर के अंदर के परमाणों के तपने से शरीर के नॉर्मल फंक्शन्स भी एबनॉर्मल असामान्य हो जाते है और रोगों का जन्म होता है गुस्से से असंख्य सुक्ष्म जीव भी मर जाते है और कितने ही शारीरिक मानसिक रोग जन्म लेते है कोई भी चीज नॉर्मालिटी में ही अच्छी है अती होते ही शरीर पर विपरित असर होता है भोजन से शरीर का पोशन होता है पर ज्यादा खाना खाए तो वह जहर बन जाता है इसका पाचन न होने से खून नहीं बनता इसी लिए ही वितरागों ने उनोदरी तप करने के लिए कहा है यानि कि भूख से कम खाना धर्म में उपवास करने के लिए कहा गया है वह भी देह के लिए ही है उपवास करने से शरीर रुपी मशीन के सारे पूर्जों को आराम मिलता है और वे फिर से अच्छी तरह से काम कर सकते है देह को स्वस्थ रखना है तो भाव कशाय न करें यही शरेष्ठ हुपाय है प्राप्त मन वचन काया से इस जगत के किसी भी जीव को किंचित मात्र दुख न हो ऐसे भाव रखने से जैसी ध्वनी वैसी प्रतिध्वनी के नियम के अनुसार हमारे अच्छे स्पंदनों का असर हमारे शरीर पर ही वापिस आता है और सभी रोगों से मुक्ती होती है दूसरों को सुख देने से हमारे मन को आनंद और शान्ती मिलती है और तब रोग होने का कारण ही नहीं रहता क्योंकि रोगों का प्रवेश पहले मन में होता है फिर तन में और फिर पूरे शरीर में फैलता है शारिविक, मानसिक और भवरोग का प्रत्यक्ष कारण क्रोध, मान, माया, लोब, रागद्वेश है परन्तु वैज्यानिक मूल कारण तो स्वयम के स्वरूप की अज्यान ता है यदि ज्यानी पुरुष के ज्यान से स्वरूप का अज्यान दूर हो जाए तो क्रोध, मान, माया, लोब, रागद्वेश, रुपी, संसारी व्रिक्ष अपने आप ही सुख जाता है और सभी रोगों से हमेशा के लिए मुक्ति मिल सकती है आपको क्या लगता है? हाइलाइट्स डॉक्टर दवाई से रोग तो मिटा देते है मगर वास्तों में तो रोग पैदा ही न हो उसकी और जागरित रहे यही सही इलाज है देह को स्वस्थ रखना है तो भाव कशाय न करे यही श्रेष्ठ उपाय है शारिदिक, मानसिक और भव रोग का प्रत्यक्ष कारण क्रोध, मान, माया, लोब, रागद्वेश है परन्तु वईज्यानिक मूल कारण तो स्वयम के स्वरोब की अज्यानता है जीहा आनन्त रोगनों मूल उखणियों वर्ते कारण दादानि सिधियों आखा आक्रमग्णान दिना सुनियों एने खोदियों धोरी रूष मूलियों जीहा आनन्त रोगनों मूल कूखणियों वर्ते कारण दादानि सिधियों कामने क्रोध लोभ मायानी रूति पोतानी प्रतिष्ठाती उभी मूड शूष्ची सरपिल भूतिये गडियों अह मनोडियों पडड़ साकरने जैर माहे गोडियों जीहा आनन्त रोगनों मूल उखडियों वर्ते कारण दादानि सिधियों तन्मैतासंगी क्रियां खुल्लाँ फातक सुक्ष्म भाव कारणनु थूड रूपे नाटक प्रत्यक जन्म अहमे रूपक भूगवियों सर्वे अवस्थिते आडवीज रूपियों आधा अक्रमग्दान दिना सुनियों एने खोदियों धोरी व्रूप्ष मूडियों दादेज खोदियों धोरी मुल्नु कारण शुत्थात्मा उपादान सुखा मुरूत्वारण जुन्ना रोग निकाली नवूं कैन चौटियों जुन्ना रोग निकाली नवूं कैन चौटियों जोयों जान्यों मैं जुदूं मारों खोडियों जीहां अनन्त रोग नों मूड उखडियों वर्ते कारण दादाने सिधियों शुत्त उपयोगे भासे नवनीत नीमि सित्त उपलब्धि आजे कल्यान आत्यंतिक्त ओहो मुख्ष सुख देहा तीत जड़ हरियों प्रेमल मौन भाशी करूनार साहे बियों जीहां अनन्त रोग नों मूड उखडियों वर्ते कारण दादाने सिधियों वर्ते कारण दादाने सिधियों किसी भी अवस्था मेर तादा सूस्पष्ट समाधानी सरवगन मुक्षे बही परमशूत ही गानवानी कहीं से भी कभी भी पड़ों देखो हितकारी ना नीचरणे बावारपन आत्यंतिक उपकारी दादा भगवान ना असीम जै जै कार रो दादा भगवान ना असीम जै जै कार रो